Hello students, welcome back to my YouTube channel being confident. Hope आप सब ठीक होंगे। आज हम अब अपना चैप्टर कंटिन्यू करेंगे rocks and minerals of class fifth science book new learnwell chapter6। So minerals से कंटिन्यू करना था। मिनरल्स जो हैं वो naturally occurring solid chemical substances हैं जो कि अर्थ की सरफेस के अंदर या फिर उसके ऊपर मिलते हैं हमें। रॉक जो है वो मे बी एक टाइप के मिनरल से बना होता है जैसे कि मार्बल, या फिर मिक्सचर ऑफ मैनी मिनरल्स से बनता है जैसे कि ग्रेनाइट। और जो मिनरल्स हैं उसकी आगे दो कैटेगरीज हैं, फर्स्ट है मेटालिक और सेकंड है नॉन मेटालिक। मेटालिक मिनरल्स क्या होते हैं, अब इनमें मेटल्स होते हैं, मेटालिक से मतलब मेटल होंगे ये। Rocks में क्या होती हैं, rocks containing these minerals, rocks में जो ये मिनरल्स होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं मेटल को बनाने के लिए और जिन्हें हम बोलते हैं ores. The metal obtained from the ores, जो मेटल ओर से ऑब्टेन किया जाए वो बहुत सारे कामों के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे आपको टेबल में दिया है। जैसे फर्स्ट दिया है हेमेटाइट, ये आयरन बनाता है और यूज़ किया जाता है स्टील को मैन्युफैक्चर करने के लिए। बाकी भी आप पढ़ सकते हो, यहाँ पे बहुत सारे दिए हुए हैं। Then आगे हमारे पास नॉन मेटालिक, तो ये इससे नेम से पता चलता है मेटालिक में मेटल होंगे, नॉन मेटालिक में नॉन मेटल होंगे, या फिर हम बोलते हैं जिसमें मेटल ना होंगे। तो इसकी नॉन मेटालिक मिनरल्स के एग्जांपल है calcite, gypsum, mica, feldspar etcetera. Coal and petroleum जो है वो वैल्यूएबल बहुत ही नॉन मेटालिक मिनरल्स हैं जो कि हमारी एनर्जी सप्लाई में बहुत भूमिका निभाते हैं और जिन्हें हम बोलते हैं फॉसिल फ्यूल्स। Then आगे फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स जो है वो डेड और डिकेड एनिमल्स और प्लांट्स उनकी डिकम्पोजिशन से बनते हैं और वो बहुत लंबा समय लेते हैं बनने के लिए क्योंकि ये बहुत ही स्लो प्रोसेस होता है। जो फॉसिल फ्यूल्स हैं जिनमें कोल एंड पेट्रोलियम आ जाते हैं उनमें बहुत ज़्यादा मात्रा में कार्बन पाई जाती है। Then है कोल। कोल एक कंबस्टिबल ब्लैक और brownish back black sedimentary rock है जिस जो किससे बना होता है, कार्बन और हाइड्रोकार्बन से। कंबस्टिबल हो वो होता है जो कि बर्न करके जिससे हीट प्रोवाइड हो और पावर सप्लाई हो। Then इट इज़ फॉर्म्ड, ये किससे बना होता है? प्लांट्स uh, जो कि uh, बहुत ही डूंगाई में बरीड किए जाते हैं मिलियन ऑफ ईयर्स पहले अर्थ में। ओवर मिलेनिया, मिलेनिया होता है थाउजेंड ईयर्स का span, life span. Due to heat and pressure, million मतलब कि थाउजेंड ईयर्स बाद जब हीट और प्रेशर, जब हीट और प्रेशर हमारी अर्थ के इनसाइड जो है वो बाहर आता है, तो ये जो मटेरियल्स हैं वो डिकेड हो जाते हैं और कोल में चेंज हो जाते हैं और बहुत सारी कोल की वैरायटीज़ बनाई जाती हैं, anthracite, bituminous, lignite and peat. ये वैरायटी ऑफ कोल के नाम है हमारे पास। कोल को फ्यूल की एज अ फ्यूल यूज़ किया जा सकता है फॉर कुकिंग, कुकिंग के लिए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, स्टीम इंजन्स में और ब्लास्ट फर्नेसेस को ब्लास्ट करने के लिए इन स्टील इंडस्ट्री में। देन पेट्रोलियम, ये किससे फॉर्म होता है? प्लांट और एनिमल्स जो कि मिलियन ऑफ ईयर्स पहले जो बरीड होते हैं। ओवर ईयर्स, बहुत सालों के बाद, आ, मतलब कि ये सारे प्लांट्स और एनिमल्स जो है कवर हो जाते हैं सैंड और सिल्ट से। हीट एंड प्रेशर की वजह से ये लेयर्स जो है वो कन्वर्ट हो जाती हैं, जिसे हम आज कल बोलते हैं पेट्रोलियम। पेट्रोलियम जो है व्हीकल्स में यूज़ किया जाता है एज अ फ्यूल और क्लीन, ड्राई क्लीन करने के लिए क्लोथ्स को, लुब्रिकेंट्स के लिए, industrial waxing, printing ink and medicine के रूप में। देन एक हम कोल एंड पेट्रोलियम की कंजर्वेशन कैसे कर सकते हैं? फॉसिल फ्यूल्स जैसे कि कोल एंड पेट्रोलियम ये मिलियंस ऑफ ईयर्स बनने में लग जाते हैं। तो once these deposits of fossil fuels are exhausted, अगर ये एक बार कंप्लीट हो जाए, एग्जॉस्टेड होता है पूरी तरह हम यूज़ कर लें, तो ये हमारे लिए अवेलेबल नहीं रहेगा, ख़त्म हो जाएगा। इसलिए हमें इन्हें बचाने की ज़रूरत है और केयरफुली यूज़ करना चाहिए इन्हें। हमें आ, आ, जो अल्टरनेटिव सोर्सेज हैं एनर्जी के, जैसे कि solar energy, wind energy, hydro power, इनका यूज़ करना चाहिए ज़्यादातर। सो, ये था हमारा chapter6. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट ज़रूर करना कैसी लगी। और अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो भी कमेंट ज़रूर करना। Thank you for cooperation.